देश की अलग अलग युनिवर्सिटी के वाई चांसलर्स, प्रोफिसर्स, विभीन समस्थाओं के प्रतनिदिगां और मेरे युवा साथियों अज जितने लोग यह भारत मंड़पम में हैं उससे कहीं ज्यादा हमारे साथ ओनलाइन जुड़े हुए हैं कि मैं सभी का जी ट्विंटी उनिवर्सिटी कनेक्ट इस कारकम में स्वागत करता हूं और आप सब नौजवानों का अभिनंदन करता हूं फ्रेंट्स आज से दो सप्ता पूर्व इसी भारत मंडपम में गजब के हल्चल थी यह भारत मंडपम बिलकुल हैपनिंग प्लेस बना हुआ था और मुझे खुशी है कि आज उसी भारत मंडपम में मेरा भावी भारत मोजूद है जी ट्वेंटी के आयोजन की और उसको भारत ने जीस उंचाई पर पहुंचा दिया है यह देखकर दुनिया वाकई बहुत चकीत है लेकिन जानते हैं मैं बिलकुल हैरान नहीं हूँ बिलकुल सर्प्राइज नहीं हूँ अब आपके मन में होता हो गार इतना बड़ा हो गया आपको कुछ नहीं हुआ क्या कारण है जानते हैं क्यों क्योंकि जिस कारकम को सफल बनाने का बिड़ा आप जैसे यूथ स्टूडन्स उठा लेते हैं यंग स्टूडन्स उठा लेते हैं कि यूथ जूड़ जाता है तो फिर उसका सफल होना तै हो जाता है आप यंग्स्टर्स की वजन से पूरा भारत ही एक हैपनिंग प्लेस बन गया है और यह कितना हैपनिंग है यह हम कि पिछले तीस दिनों को ही देखें तो साफ साफ नजर आता है कि और जब मैं तीस दिन की बात करता हूं ना आप भी साथ साजर अपने तीस दिन को जरा जोड़ते चलना बीते हुए है तीस दिन आपके उनिवर्सिटि यह से can Year by याद कर लेना को और दोश न और लोगों कि पराकरम तीस दिन में हुए वो भी याद कर लेना है मैं मैं आपको मैरे नौजवान शाथ यहाख पर साबने आजाया हूं तो अबेम मैं भी अपना कि रिपोर्ट कार्ड आपको दे रहा हूं कि मैं आपको पिछले तीस दिन का एक रीक्यप देना चाहता हूं कि उसे आपको नए भारत की स्पीड और नए भारत का स्केल दूनों का पता चलेगा साथियों आप सब को याद होगा 23 अगस्त का वो दिन जब हार्ट बीट गले तक आ रही थी कि भूल गए है हर कोई प्रांथना कर रहा था कि भाई साब ठीक रहे कुछ गड़बड नहों जाए कर रहा है इधना और फिर अचानक हर किसे का चहरा खेल उठा पूरी दुनिया ने भारत की आवाज सुनी इंडिया इस अन्द मून 23 अगस्त की वो तारीक हमारे देश में नेशनल स्पेस डे के रुप में अमर हो गई है लेकिन उसके बाद क्या हुआ इधर मून मिशन सबर हुआ उदर भारत ने अपना सोलर मिशन लॉंच कर दिया अपना चंद्रयान अगर तीन लाग किलोमेटर गया तो यह पंद्रा लाग किलोमेटर तक जाएगा आप मुझे बताइए भारत की रेंज का कोई मुकाबला है क्या प्रेंट्स पिछले तीस दिनों में भारत की डिप्लोमेसी एक नई उचाई पर पहुंची है जी ट्वेंटी से पहले दक्षिन आफ्रिका में ब्रिक्स समिट हुई भारत के प्रयास से ब्रिक्स कम्यूनिटी में छे नए देश शामिल हुए है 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 कि साउथ आपरिका के बाद मैं ग्रीस गया था यह चालीस सान में किसी भी भारतिय प्रधान मंत्री की पहली यात्रा थी और जितने भी अच्छे काम है न वह करने के लिए आपने मुझे भी बिठाया है जी ट्वेंटी समिट से ठीक पहले मेरी इंडोनेसिया में भी अनेक वर्ल डिडर से मिटिंग हुई इसके बाद जी ट्वेंटी में इसी भारत मंदप में दुनिया के लिए बड़े बड़े फैसले लिए गए आज के पोलराइज इंटरनेशनल अट्मोस्फियर में इतने सारे देशों को एक साथ एक मंच पर लाना छोटा काम नहीं है दोस्तों आप एक पिकनिक और्गनाइज करो ना तो भी तैने कर पाते हो खाजाए हमारे न्यू देल्ली डेक्लेरेशन को लेकर हंड्रेड परसेंट सहमती तो इंट्रनेश्टल हेड्लाइन बनी हुई है इस दौरान भारत ने अनेक इंपोर्टन इनिशेटिव और फैस्टलों को लीड किया कि जी ट्वेंटी में कुछ फैसले ऐसे हुए जो 21 सदी की पुरी डाइरेक्शन ही चेंज करने की छमता रखते हैं भारत की पहल पर अफ्रिकन यूनियन जी ट्वेंटी का स्थाई सदस्य के रूप में उसको सान मिला ग्लोबल बायो फ्यूल्स अलाइंस का नेतुरत्वी भारत ने किया जी ट्वेंटी समीच में ही हम सभी ने मिलकर इंडिया मेडलेज यूरोप कोरिडोर बनाने का भी फैसला लिया है यह कोरिडोर कई महा दिपों को आपस में जोड़ेगा इससे आने वाली कई शताब्दियों तक व्यापार और परियटरन को बढ़ावा मिलने वाला है साथियों जी ट्वेंटी समीट समाप्त हुई तो सजुदी अरब के क्राउन पुरिंद की स्टेट विजिट दिल्ली में शुरू हुई सजुदी अरब भारत में हंड्रेड बिलियन डॉलर का निवेश करने जा रहा है और मैं जो कथा सुना रहा हूं न तीस दिन की बता रहा हूं पर राजा नहीं आ रहे तो इतनों सारा कि बीते तीस दिनों में ही भारत के प्राइम मिरिस्टर के रूप में मेरी कूल 85 वर्ल लीडर से मिटिंग हुई है और यह करीब करीब आधी दुनिया है आप सोच रहे होंगे कि इससे आपको क्या फायदा होगा है होता है ना जब भारत के रिष्टे दूसरे देशों से अच्छे होते हैं जब नए नए देश भारत के साथ जुड़ते हैं तो भारत के लिए भी नए ऑपर्चुनिटीज बनती हैं हमें नया साथी मिलता है नया मार्केट मिलता है और इन सब का फायदा मेरे देश की युवाप पीड़ी को होता है कि सांतियों आप सब सोत रहे होंगे कि पिछले तीस दिन का रिपोर्ट कार्ड देते हुए मैं सिरु स्पेस साइंस और ग्लोबल रिलेस्टन्स की बात करना रहूंगा क्या यही काम किया कि मैंने तीस दिन है कि ऐसा नहीं है कि पिछले तीस दिनों में कि एसी एस्टी ओविश्य के लिए गरीबों और मिल्लकास के लिए उनको एमपावर करने के लिए भी कई कदम उठाए गए 17 सितंबर को विश्व कर्मा जैनती पर पीम विश्व कर्मा योजना लॉंच की गई यह योजना हमारे शिल्पकारों कुशल कारीगरों पारंपरिक काम से जुड़े साथ्यों के लिए है रोजगार मेला लगाकर बिते 30 दिन में एक लाग से जादा नवजवानों को केंद्र सरकार में गवर्मेंट जॉब दी गई है जब से ये कार्गम शुरू आये 6 लाग से जादा युवग युवतियों को नियुक्ति पत्र दिये गए है इनी 30 दिनों में आपने देश के नए संसत भवन में पहले संसत सत्र को भी देखा है कि देश के नए संसत भवन में पहला विधायक पास हुआ जिस ने पुरे देश को घर्व से भर दिया है कि संसत ने नारी शक्ति बंदन अधिनियम के द्वारा विमेंट लेट डेवलप्मेंट के महत्व को सहर्थ स्विकार किया कि साथियों कि बीते तीस दिनों में ही कि देश में इलेक्रिक मोबिलिटी के विस्तार के लिए एक और बड़ा निड़े हुआ हमारी सरकार ने बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टिम को एमपावर करने की दिशा में एक महत्वूर्ण योजना को स्विक्रूति दी है कुछ दिन्यों पहले द्वार्खा में अशो भूमी इंट्रनेशनल कंवेंशन सेटर को हमने राज को समर्पित किया है कि युवाओं को स्पोर्स पे अधिक अवसर मिले इसके लिए मैंने वारानेशी में इंट्रनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का भी शिलान नयास किया कि दो दिन पहले मैंने नव बंदे भारत ट्रेंज को हरी जंडी दिखाई एक दिन में एक साथ इतनी आधुनिक ट्रेने शुडू होना भी हमारी स्पीड और स्केल का प्रमाड है पैट्रोकल केमिकल सेक्टर में भारत की आत्मंदिर भरता को बढ़ाने के लिए एक और बढ़गा कदम इन तीन दिनों में हमने उठाया है मद्य प्रदेश में स्थीत एक रिभाएंद्री में पैट्रोकेमिकल कॉंप्लेस का स्थिलान्यास किया गया है मद्य प्रदेश में ही रिन्यूबल एनर्जी आइटी पार्क एक मेगा इंडस्ट्रियल पार्क और छे नए अवद्यगी शेत्र पर काम शुरू हुआ है यह जितने भी काम मैंने गिनाये हैं इनका सीधा समन्द युवाओं की स्किल्स से हैं युवाओं के लिए जॉब क्रियेशन से हैं कि यह लिस्ट इतनी लंबी है कि पूरा समय इसी में बित जाएगा कि यह तीस दिन का मेरा हिसाब में दे रहा था आपको कि अब आपने अपना हिसाब लगा है क्या कि आप ज़्यादा उसे ज़्यादा कहें के दो मूवी देखी कि मेरे नवजवान साथ्यों मैं इसलिए कह रहा हूं कि देश कितनी तेज गती से चल रहा है कि कितने अलग-अलग पहलुओं पर काम कर रहा है कि मेरे देश के नवजवानों को पता होना चाहिए कि साथ्यों कि युवाब वहीं पर आगे बढ़ते हैं जहां कि आप्टिमिजम कि आपर्चुनिटीज और ओपननेज होती है कि जिस तरीके से आज भारत आगे बढ़ रहा है कि उसमें आपके उड़ने के लिए पुरा आसमान खुला है दोस्तों आपसे यही कहूंगा बड़ा सोचे तिंग बीग ऐसा कुछ नहीं है जिसे आप हासिल नहीं कर सकते हैं ऐसी कोई उपलब्दी नहीं है जिसे हासिल करने में देश आपका साथ नहीं देगा आप किसी भी आउसर को मामुली ना समझें बलकि उस आउसर को एक नया बैंचमार्ग मनाने के बारे में सोचें हैं हमने जी ट्वेंटी को भी इसी एप्रोच से इतना भव्य और इतना विराट बनाया हम भी जी ट्वेंटी प्रसिदेंसी को सिर्फ डिप्लोमेटिक और दिली सेंट्रिक एफर्प बना सकते थे लिकिन भारत ने इसे पीपल ड्रीमन नेश्टनल मुव्मेट बना दिया भारत की डाइवर्सिटी डेमोग्राफी डेमोक्रेसी की ताकत ने जी ट्वेंटी को नई उचाई पर पहुचा दिया जी ट्वेंटी की दो सो से ज़्यादा बैटे के हुई 60 सहरों में का आयोजन हुआ जी ट्वेंटी की गतिविजियों में डेड़ करोड से जादा नागरिकों ने अपना योगदान दिया टियर टू और टियर थी सहरों ने भी जहां पहले किसी इंटरनेशनल इवेंट का आयोजन नहीं हुआ था उन्होंने भी शांदार ताकत दिखा दी और मैं आज इस कारगम में जी ट्वेंटी के लिए अपने यूद की विशेशत तोर पर सरारा करूंगा सौसे जानदान उनिवर्सिटी और एक लाख विद्यारत को ने यूनिवर्सिटी कनेक्ट प्रोग्रेम के जरिये जी ट्वेंटी में भागिदारी की है सरकार ने जी ट्वेंटी को स्कूल्स हार इस इक विशन और अड़ेक इस्टिटूशंस और स्किल डेवलप्में इस्टिटूट्स में पांच करोड से ज्यादा स्टूडर्स तक पहुचाया हमारे लोगों ने बड़ा सोचा लेकिन जो डिलीवर किया वो उससे भी ज्यादा भव्य रहा है साथ्यों आज भारत अपने अमरित काल में है यह अम्रित काल आप जैसी अम्रित पीडी का ही काल है है कि ट्वेंटी फोर्टी सेवन में हम देश की आजादी के सोवर्थ पूरे करेंगे वह हमारे लिए एक एतिहासिक छण होगा है ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक का कालखन वही समय है जिसमें आप युवा भी अपने भविश्य का निर्मान करेंगे याने अगले पती साल जितने आपकी जिन्दगी में महत्वपूर्ण है उतने ही देश के जीवन में महत्वपूर्ण है इसलिए एक ऐसा समय है जिसमें देश के विकास के कई फेक्टर्स एक साथ जुड़ गए हैं इस तरह का समय न इतिहास में पहले कभी आया न भविश में आने का आउसर मिलेगा यानी न भूतो न भविशती कि आज हम कि दुनिया की सबसे तेजगती से बढ़ने वाली अर्थे बवस्ता है पता है ना नहीं मालू मालू मैं रिकॉर्ड कम समय में हम दस्वे नंबर के अर्थ बवस्ता से पांच वी सबसे बड़ी अर्थ बवस्ता बन गए आज भारत पर दुनिया का भरोसा बुलंद है भारत में निवेस रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया है आज भारत का मैनुफेक्टरिंग और सर्विस सेक्टर नई उंचाईया छू रहा है हमारा निर्यात एक्सपोर्ट नए रिकॉर्ड बना रहा है सिर्फ पांच वर्षों में साड़े तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बहार आये हैं यही भारत का नियो मिडल कराद बन गया है देश में शोशल इंफ्रसक्टर फीजिकल इंफ्रसक्टर और डिजिटल इंफ्रसक्टर के निर्मार्ण से विकास में अभूत पुर्वत तेजी आ गई है इस साल है फीजिकल इंफ्रसक्टर में दस लाग करोड का निवेश किया जा रहा है और इस तरह का निवेश साल दर साल बढ़ता ही जा रहा है आप कल्पना कीजिए कि इसका कितना बड़ा प्रभाव हमारी अर्थववस्था पर पड़ेगा और कितने नए आउसर तयार होंगे कि साथियों कि आप जैसे युवाओं के लिए यह आउसरों का दोर है कि साल 2020 के बाद करीब पांच करोड साथ ही इपी एफो पेरोड से जुड़े हैं इन में से लगवख साड़े तीन करोड लोग ऐसे हैं जो पहली बार इपी एफो के दाइरे में आये हैं पहली फॉर्मल जॉब्स उन्हें मिली है इसका मतलब यह है कि आप जैसे युवाओं के लिए फॉर्मल जॉब्स के मोके भारत में लगातार बढ़ रहे हैं 2014 से पहले हमारे देश में सो से भी कम स्टार्ट अप से कितने कितने मैं इसले बुला रहा हूं क्योंकि क्लास में हम लोग ऐसे ही पढ़ते हैं न कितने स्टार्ट अप 2000 के पहले कितने आज इनकी संख्या एक लाग को भी पार कर गई है कि स्टार्ट अप की इस लहर ने कितने ही लोगों को रोजगार के मोके दिये हैं आज भारत कि दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ओंडिया का दूसरा सबसे बड़ा है मोबाइल मैनिफेक्चरर बन गया है हम मोबाइल फोन्स के इंपर्टर से आज एक्स्पोर्टर बन गये हैं면 कि हिसके कारण भी है बड़ी संख्या में नोक्रियों के आवसर बने हैं कि डिफेंस बेनिफेक्टिन के ख्षेत्र में भी बीते कुछ वर्षों में बड़ा विकास हुआ है 2014 की तुलना में डिफेंस एक्सपोर्ट करीब 23 गुना बड़ा है जब इतना बड़ा परिवर्टन होता है तो डिफेंस एकोसिस्टिम की पूरी सप्लाइच चेन में भी बड़ी संख्या में नई नोक्रियों के अवसर बनते हैं मैं जानता हूं कि हमारे कई हुआ साथ ही जौब सीकर के बजाए जौब क्रेटर बनना चाहते हैं कि सरकार की मुद्रा योजना के जरिये देश के छोटे व्यपारियों को आर्थिक मदद मिलती है आज आठ करोड लोगों ने आठ करोड आप कलपना कीजिए आंकड़ा बहुत बड़ा है यह आठ करोड लोगों ने फर्स्ट ट्राइम एंट्रप्रणर जिनके परिवार में कभी एंट्रप्रणर के नाते कोई नहीं था कि फर्स्ट टाइम एंट्रप्रणर के तौर पर अपना कोई बिजनेश शुरू किया है कोई कारोबार शुरू किया है अपना काम शुरू किया है कि पिछले नव वर्षों में पांच लाग कॉमन सर्विस सेंटर भी खोले गए हैं इन्हीं में से हर एक में दो से पांच लोगों को नोकरी मिली है कि साथ क्यों कि यह सब भारत में आई कि पॉलिटिकल स्टैबिलिटी कि पॉलिशी क्लैरिटी और हमारे कि डेमोक्रेटिक वेल्यूज की बज़े से हो रहा है कि पिछले नव वर्षों में कि ब्रस्टाचार को कंट्रोल करने के इमांदार प्रयास हुए है कि आप पैसे बहुत सारे विद्यार्थी वो होंगे जो 2014 में आज से 10 साल पहले उनकी उमर क्या होगी कोई दवस कोई बारा कोई चाउदा तो उस समय उनको पता ही नहीं होगा कि हिड्लाइन अखबार में क्या आती थी कैसे प्रस्टाचार ने देश को बर्बात करके रखा था कि साथियों आज मैं बड़ा गर्व से कह सकता हूं कि बिचोलियों और लिकेज को रोकने के लिए नए टेक्नोलोजी आधारिस सिस्टिम हमने बनाए है कि कई तरह के रिफॉ एक पारदर्सी व्यवस्ता बनाई गई है कि बेइमानों को सजा और इमानदारी को सम्मान दिया जा रहा है कि मैं हरान हूं आजकल मुझे पर एक आरोप क्या है कि मुदी लोगों को जेल में डालता है अब मुझे बताए भाई देश का माल चोरी किया है तो कहां रहेंगे कहां रहना चाहिए एक डून डून करके भेजना चाहिए और नहीं भेजना चाहिए जो काम आप चाहते हैं वहीं मैं कर रहा हूं ना कुछ लोग बड़े परेशान है कि साथियों कि विकास की यांत्रा को जारी रखने के लिए क्लीन क्लियर और स्टेबल गवनन्स बहुत जरूरी है अगर आपने निश्य कर लिया तो 2047 तक भारत को एक विक्सीत समावेशी और आत्मंदिर फर्देश बनने से कोई नहीं रोक सकता कि साथियों एक और बात भी हमें ध्यान रखने होगी कि सिर्फ भारत ही आपसे बहतर करने के अपेशा नहीं कर रहा है पूरी दुनिया आपको उमीद की नजर से देख रही है दुनिया को भारत का और भारत के युवाओं का पोटेंशल और पर्फॉर्मस दोनों का पता चल चुका है अब उनको समझाना नहीं परता है इंडिया का बेटा है तो क्या होगा इंडिया की बेटी यह तो क्या होगा कि दुनिया की प्रगती के लिए भारत की प्रगती और भारत के युवाओं की प्रगती बहुत आवशक है कि मैं निश्चिन्त होकर कि देश को असंभव लगने वाली गारंटियां दे पाता हूं तो उसकी बज़े से आप देश वाच्यों का उसके पीशे जो ताकत है न वह आप मेरे साथियों का सामर्त है मैं उन गारंटियों को पूरा कर पाता हूं तो उसके पीशे भी आप जैसे युवाओं का सामर्त होता है मैं दुनिया के मंचों पर जोड़दार तरीके से भारत की बात रख पाता हूं तो उसकी प्रेणा भी मेरी युवाओं शक्ती है इसलिए भारत का युवाओं मेरी असली ताकत है मेरा पूरा सामर्त उसी में है और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि मैं आपके बहतर भविश्य के लिए आपके बहतर भविश्य के लिए दिन रात परिश्रम करूंगा लेकिन फ्रेंट्स मेरी आपसे भी अपिक्षाय है कि मैं आज आपसे भी कुछ मांगना चाहता हूं कि बुरा नहीं लगेगा न आपको लगेगा यह कैसा प्रधान मंत्री है हम नव जवान उसे मांग रहा है कि साथियों में आपसे यह नहीं मांग रहा हूं कि आप मुझे चुनाव जिता देना कि साथियों में आपसे यह भी नहीं कहूंगा कि मेरी पार्टी में आप सामिल हो जाईए साथियों मेरा कुछ भी पर्सनल नहीं है जो है वो देश का है देश के लिए है और इसलिए मैं आपसे कुछ मांग रहा हूं कि देश के लिए मांग रहा हूं कि स्वच्छ भारत अभ्यान को सफल बनाने में आप युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रही है लेकिन स्वच्छाग्र एक दो दिन का इवेंट नहीं है यह सतत प्रक्रिया है इसे हमें आदत बनाना पड़ रहा है और इसे लिए दो अक्तूबर को पुझ्य बापु की जन्म जैंती से ठीक पहले एक अक्तूबर को स्वच्छता से जुड़ा बहुत बड़ा कारगम पुरे देश में होने वाला है कि आप सभी युवा साथ्यों को इसमें बढ़ चक्र के हिस्सा लेने के लिए मैं आपसे मांग कर रहा हूं करेंगे पुरा फक्ता करेंगे आपकी युनिवर्सिटी भी लगेगी आप को एरिया ताय करके पूरी तरह क्लीन करके रहेंगे मेरा दूसरा अग्र है डिजिटल लेंदेन को लेकर है यूपी आई से जुड़ा है आज पुरी दुनिया डिजिटल भारत की यूपी आई की इतनी प्रसंसा कर रही है कि यह गवरव भी आपका है आप सभी युवा साथ्यों ने इसको तेजी से अपनाया भी और फिंटेक में उससे जुड़े अद्वुत इनोवेशन भी किये अब इसके विस्तार की इसको नई दिशा देने का दाइत्व भी मेरे नवजवानों को ही उठाना होगा है कि क्या आप तै करेंगे कि मैं कम से कम एक सब्ता मैं साथ लोगों को कि यूपी आई ऑपरेट करना सिखांगा यूपी इसे काम करना सिखांगा डिजिटल नेंद ईश्चाओंगा करेंगे देखिए देखते ही देखते बढ़लाव सुरू हो जाता है दोस्तोव कि साथ्यों कि मेरा आप से तीसरा एक आग्रव और मेरी मांग है कि वोकल फोर लोकल को लेकर है कि साथ्यों इसको आप ही आगे बढ़ा सकते हैं अगर एक बार आपने इसको हाथ में ले लिया ना कि दुनिया फिर रुकने वाली नहीं है मान लीजिए दोस्तों क्योंकि मेरा आपके ताकत पर भरोसा है आपको अपनी ताकत पर भरोसा है नहीं मुझे मालूम नहीं मुझे है देखिए ये समय त्योहारों का है आप प्रयास करें कि त्योहारों में गिप देने के लिए जो भी आप खरीतारी करें वो मेडिन इंडिया हो अपने जीवन बेवी आगर करें दोस्तों उनी चीजों का इस्तमाल करें उनी प्रोड़क को उप्योग करें जिसमें भारत की मिट्टी की खुश्बू हो जिसमें भारत के स्रमीकों के पसीने की महेंक हो और वोकल्फ और लोकल का यह अभ्यान सिर्फ त्योहारों तक सिमित नहीं रहना चाहिए घैक काम मताता हूँ करेंगे kalo कि हमबर के मिला तो उक्लास होता ही नहीं है तो कि रहेंगे कुछ लोग तो बॉलते हुआ आप अपने परिवार के सब लोगों के साथ मिल करके कागजपे लेकर के आथ फिर मोबाइल पर लिखते हो तो मोबाइल पर सुची बनाईए कि आपके घर में जिन चीजों का आप उप्योग करते हैं 24 गंटे में जिन जिन चीजों का आप उप्योग करते हैं उसमें कितनी हमारे देश की हैं और कितनी बाहर की है बनाएंगे सुची आपको पता भी नहीं होगा आपके जेब में जो कंगा है ना कंगी वो भी कभी विदेशी आगई होगी पता नहीं होगा ऐसी ऐसी चीजे विदेशी हमारे घर में हमारे जीवन में गुज गई हैं कि देश को बचाने के लिए बहुत जरूरी है दोस्तों हाँ कुछ चीज़े ऐसी है जो हमारे देश में जैसी चाहिए वैसी नहीं है ठीक है लेकिन हम अगरह से देखें कि बई जरत तला से तो कहीं गल्ती तो नहीं हो रही है कि एक बार मेरे देश में बनी हुई चीज़े मैं खरीदना शुरू करूंगा ना तो आप देखना दोस्तों हम इतनी तेजी से हमारा उद्योग आपार बढ़ेगा जिसके आप कलपना नहीं कर सकते हैं छोटा छोटा काम भी कि बड़े बड़े सपने पूरे करता है साथ यो हमारे केंपस भी वोकल फॉर लोकल के बहुत बड़े सेंटर हो सकते हैं हमारे केंपस सिर्फ पढ़ाई के नहीं बलकि फैशन के भी सेंटर होते हैं कि क्यों अच्छा नहीं लगा कि कुछ दे मनाते होते तब ही होता है क्या है आज रोजड़े है क्या हम खादी को भारतिये फैबरिक को केंपस का फैशन स्टेट्मेंट नहीं बना सकते हैं कि आप सभी युवाओं में यह ताकत है कि आप मार्केट को ब्रांच को डिजाइनर्स को अपनी तरब मोड़ने के लिए मजबूर कर सकते हैं कॉलेज और उनिवर्सिटी केंपस में अनेक कल्ट्रल फेस्टिविटीज होती है अक्टिविटीज होती है उसमें हम खादी से जुड़े फैशन सो करा सकते हैं कि हम अपने विश्वकर्मा साथीों हमारे आदिवासी साथीों के शिल्व को प्रतसित कर सकते हैं कि यह भारत को मंदिर फर बनाने का भारत को विख्शित बनाने का रास्ता है इसी रास्ते पर चलते विये हम बड़ी संख्या में मैं रोजगार निर्मित कर सकते हैं और आप देखिए यह जो तीन छोटी छोटी बाते मैंने बताई है कि आपके सामने जो मैंने कुछ मांग रखी है कि आप एक बार देख लेना आपको कितना फायदा होता है कि देश को कितना फायदा होता है किसको कितना फायदा होगा जुरूर देखिए मैरे नवजवान साथियों कि अगर हमारा यूथ हमारी नई जनरेशन एक बार खान लेना तो इच्छित प्राणा मिल ही जाता है मुझे विश्वात है कि भारत मंडपम से आप आज जाएंगे इस संकल्प लेकर कर जाएंगे और संकर लेकर अपने इन सामर्थ को भी जुरूर प्रगड़ करके रहेगा साथियों हम पल भर के लिए सोचिए हम वो लोग है जिने देश के लिए मरने का मोका नहीं मिला है जो स्वभाग भगस्ति को मिला सुखदेव को मिला है चंद्शेखर को मिजा आजात को मिला हमें नहीं मिला लेकिन भारत के लिए जीने का मोका हमें मिला है कि आज से सो साल पहले की दर्म नजर करिए उस समय का जो नवजवान था उसने ठान लिया था कि मैं देश को आज हाथ करना लिए जो कुछ भी कर सकता हूं मैं करूँगा जो मार्ग मिलगा मैं करूँगा और उस समय के नवजवान चल पड़े थे किताबे अलमारी में रख दी थी जेलों में जाना पसंद किया था फासी के तक पर चलना पसंद किया था जो रह मिली उस रह पर चल दिये थे सो साल पहले जो पराक्रम की पराकास्था हुई त्याग और तपस्या का माहोल बना मात्र भूमी के लिए जीने मरने का इरादा मजबूत हुआ देखते ही देखते 25 साल में देश आजाद हो गया हुआग नहीं दोस्तों उनके पुर्शार्त हुआग नहीं हुआ अगर उस 30 साल के राष्ट व्यापी जो सामर्थ पादा हुआ उसने 1947 में देश को स्वराज दिया साथियों मेरे साथ चल पड़ो आओ मैं आपको निमंत्रन देता हूँ पतीस साल हमारे सामने है सो साल पहले जो हुआ था हम एक बार वो स्वराज के लिए चले थे हम समुरुद्ध के लिए चल पड़े पतीस साल मैं इस देश को समुरुद्ध बढ़ा करके रहेंगे उसके लिए मुझे जो करना पड़ेगा मैं पीछे नहीं हटूंगा आत्मनिर्भर भारत समुरुद्धी के द्वार खोलता है दोस्तों आत्मनिर्भर भारत स्वाभिवान को नई उचाई पर पहुँचाता है उस संकल्प को लेकर के तलिए आईए हम मिलकर के एक समुरुद्ध भारत का संकल्प पुरा करें 2047 में हम डेवलप कंट्री होने चाहिए और तब आपनी जीवन की सबसे उंचे पाइदान पर होंगे 25 साल के बाद आप जहां भी होंगे अपने जीवन के सबसे उंचे पाइदान पर होंगे आप कल पुना करो दोस्तों मैं जो आज महनत कर रहा हूं और कल मैं आपको लेकर के महनत करने वाला हूं वो आपको कहां से कहां पहुचा देगा आपके सपने शाकार होने में कोई रोक नहीं कर सकता है दोस्तों और मैं आपको गारंटी देता हूं दोस्तों भारत को दुनिया की तीन टॉप एकोनोमी में में लाग करके रखूंगा और इसलिए मैं आपका साथ चाहता हूं आपका सहयोग चाहता हूं मा भारती के लिए चाहता हूं एक सो चालीस करोड भारत वास्यों के लिए चाहता हूं मेरे साथ बोलिये भारत माता की पूरी ताकत से बोलिये दोस्तों भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद